नमस्कार साथियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel historical of Rajasthan X Y Z के अंतर्गत स्वागत है। आज की वीडियो होने वाली दोस्तों अपने राजस्थान की जीके से संबंधित है, जिसके अंतर्गत दोस्तों जितने भी विगत परीक्षाओं में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उन क्वेश्चनों के बारे में अपन इस श्रृंखला में चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों ये वीडियो उनके लिए है जो मतलब कि एक रिविजन के तौर पर वीडियो देखना चाहते हैं, ठीक है, या फिर मतलब कि जो विगत परीक्षाओं के जो क्वेश्चन देखना चाहते हैं उनके लिए ये क्वेश्चन होने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि सबसे पहला अपना क्वेश्चन कौन सा होने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों आज का अपना न्यू टॉपिक है जिसका नाम है मंदिर है और एपिसोड नंबर चल रहा है दोस्तों 96 नंबर का एपिसोड चल रहा है। और ये जो मंदिर है दोस्तों, मंदिरों से संबंधित अपने पास नब्बे क्वेश्चन है टोटल, ठीक है। नब्बे क्वेश्चनों के लगभग चार पार्ट बनेगी, यानी कि आज दो पार्ट हो जाएगी, एक सुबह अभी साढ़े पाँच बजे वाला, एक शाम को चार बजे के समथिंग जो वीडियो अपलोड होगा, और उसके बाद कल भी वापस सेम एक वीडियो बना दूंगा इसके मंदिर से संबंधित, जिसमें चालीस बयालीस क्वेश्चन करवा देंगे, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि सबसे पहला क्वेश्चन कौन सा होने वाला है। तो दोस्तों आज का सबसे पहला क्वेश्चन अपने पास आया है, सचिया माता मंदिर, सूर्य मंदिर, हरिहर मंदिर कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये कहाँ पे हो जाएगी? तो सचिया माता का मंदिर, सूर्य मंदिर, हरिहर, तो ये कहाँ पे होने वाले हैं? ओसिया के अंतर्गत, ठीक है। ओसिया को दोस्तों राजस्थान का भुवनेश्वर के नाम से भी जाना जाता है। कारण क्या है कि दोस्तों जिस प्रकार भुवनेश्वर के अंतर्गत जैसे मतलब कि मंदिरों का समूह है, उसी प्रकार ओसिया के अंतर्गत भी दोस्तों मतलब कि मंदिरों का समूह है, ठीक है। और यहाँ पे जो सूर्य मंदिर है दोस्तों, ये मतलब कि राजस्थान का कोणार्क मंदिर भी, कोणार्क मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। कोणार्क मंदिर के नाम से कौन सा मंदिर जाना जाता है? सूर्य मंदिर। एक सूर्य मंदिर अपने झालावाड़ पाट, झालावाड़ के अंतर्गत भी है, झालरापाटन के अंतर्गत। और ये सूर्य मंदिर कहाँ पे? जोधपुर के अंतर्गत, ठीक है। ओसिया जोधपुर के अंतर्गत है। इसके अलावा एक सूर्य मंदिर कहाँ पे? झालरापाटन के अंतर्गत, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, ओसिया के मंदिर समूह किसकी देन है? तो ओसिया के अंतर्गत जो मंदिर समूह है दोस्तों, ये कौन से वंश की देन है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, उस वंश का क्या नाम है? तो वंश का नाम है दोस्तों गुर्जर प्रतिहार वंश है, ठीक है। गुर्जर प्रतिहार वंश की ये ओसिया मंदिरों की देन है, ठीक है, जो कि महामारू शैली के अंतर्गत बनाया गया इनको। अगला क्वेश्चन देखिए, जोधपुर के निकट ओसिया में मंदिरों का निर्माण करवाया गया। तो दोस्तों ये जोधपुर के निकट जो ओसिया के अंतर्गत जो मंदिरों का निर्माण करवाया गया है, ये दोस्तों मतलब कि आ, किसके द्वारा करवाया गया? तो वही क्वेश्चन है दोस्तों, पूछने का तरीका चेंज कर दिया, तो प्रतिहार वंश के द्वारा करवाया गया दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, केला देवी मंदिर कहाँ स्थित है? तो केला देवी मंदिर कहाँ पे हो जाएगा दोस्तों? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, एक करौली के अंतर्गत है, ठीक है। तो केला देवी के बारे में मैं दोस्तों जो भी बोलता हूँ उसको ध्यान से सुनते जाना दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों केला देवी का जो मंदिर है ये मूल रूप से किसका मंदिर है? ये अंजना माता का मंदिर है, ठीक है। और ये यादव वंश या फिर दोस्तों करौली जो राजवंश था उसकी मतलब कि कुल देवी है, ठीक है। और ये इसका जो मंदिर है दोस्तों किसके ऊपर है? त्रिकूट जो पर्वत है दोस्तों उसके ऊपर स्थित है। और यहाँ पे मतलब कि मेला कब आता है? तो चैत्र शुक्ल अष्टमी को यहाँ पे मतलब कि लखी मेला भरता है, ठीक है। और ये इसके जो किनारे जो नदी है दोस्तों, वो नदी क्या नाम है? नदी का नाम है काली सील, ठीक है। और इस मंदिर के सामने एक छतरी है जिसका नाम है बोहराजी की छतरी है, ठीक है। और इसकी स्मृति में दोस्तों मतलब कि लंगुरिया गीत गाए जाते हैं और लंगुरिया गीत के साथ मतलब कि जोगनिया नृत्य किया जाता है, ठीक है। नृत्य कौन सा किया जाता है? जोगनिया और लंगुरिया गीत गाए जाते हैं, ठीक है। और ये अग्रवाल जाति की जो मतलब कि आराध्य देवी है और कुल देवी किसकी है? तो यादव वंश और करौली के राजवंश की है, ठीक है। और यहाँ पे मतलब कि कोई भी बलि वली का कोई उल्लेख नहीं किया गया, तो ठीक है। तो इन क्वेश्चनों को मतलब कि मैं लिख तो नहीं पाऊंगा क्योंकि कारण मेरे पास क्या है कि यहाँ पे मतलब कि मोबाइल, छोटा सा मोबाइल है, लगभग पाँच छः हज़ार का मोबाइल, जिसको चार साल हो गए चलाते हुए, ये भी हैंग होने लग गया, ठीक है। तो उसकी वजह से मैं मतलब कि लिखने में थोड़ी सी समस्या होती है, लिखने का भी जुगाड़ नहीं है, कुछ पेन when नहीं, हाथ से लिखता हूँ तो लिख नहीं पाता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन आया अपने पास, ओसिया के जैन मंदिर किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पे ऑलरेडी अपन इसके बारे में चर्चा कर चुके हैं, ओसिया के जैन मंदिर कहाँ पे हो जाएंगे? तो यहाँ पे दोस्तों महावीर जी का मंदिर है जो कि कहाँ पे दोस्तों, ये अपने जोधपुर के अंतर्गत, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, करौली का केला देवी मंदिर किस नदी के किनारे स्थित है? तो करौली का जो केला देवी मंदिर किस नदी के किनारे स्थित है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑलरेडी अपन इसके बारे में चर्चा कर चुके हैं, यह कालीसील नदी के किनारे स्थित है, जो कि केला देवी के मंदिर के सामने दोस्तों एक छतरी जिसका नाम बोहरा की छतरी है, जो कि क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम के अंतर्गत, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सवाई माधोपुर के सिवाड़ गांव में घुसमेश्वर मंदिर भगवान शिव का कौन सा मतलब कि ज्योतिर्लिंग है दोस्तों? तो यहाँ पे दोस्तों सवाई माधोपुर अंदर, सवाई माधोपुर के अंतर्गत एक सिवाड़ गांव है जहाँ पे घुसमेश्वर महादेव जी का मंदिर है। यहाँ पे दोस्तों शिव जी का कौन सा ज्योतिर्लिंग माना गया है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? बारहवां ज्योतिर्लिंग माना गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, रणकपुर जैन मंदिर पाली निम्नलिखित में से किस तीर्थकर को समर्पित है? तो दोस्तों ये रणकपुर जो जैन मंदिर है पाली वाला, ये कौन से तीर्थकर को मतलब कि समर्पित है? तीर्थकर का मतलब कि जैन जो तीर्थकर है चौबीस तीर्थकर, उनमें से दोस्तों ये किसको समर्पित है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऋषभ देव को, ठीक है। ऋषभ देव को दोस्तों आदिनाथ के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ऋषभ देव को और किस नाम से जाना जाता है? तो आदिनाथ के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का बारहवां ज्योतिर्लिंग कहाँ पे है? तो ऑलरेडी अपन इसके बारे में चर्चा कर चुके हैं, सवाई माधोपुर सिवाड़ के अंतर्गत दोस्तों राजस्थान का जो मतलब कि बारहवां ज्योतिर्लिंग माना जाता है शिव भगवान का, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, रणकपुर मंदिर का प्रमुख स्थापत्यकार कौन था दोस्तों? तो यहाँ पे स्थापत्यकार कौन हो जाएगा दोस्तों? यहाँ पे मतलब कि बनाने वाला कौन है, ठीक है, बनवाने वाला नहीं है, बनाने वाला कौन है, ठीक है, स्थापत्यकार के लिए पूछा है। तो दोस्तों ये रणकपुर जो जैन मंदिर है दोस्तों मतलब कि इसके बनाने वाला कौन है? देपाग है, ठीक है। लेकिन बनवाने वाला कौन है? तो दरणक शाह, ठीक है। दरणक शाह ने दोस्तों इसका निर्माण करवाया गया, तो दरणक शाह के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया और जो बनाने वाला कौन है? देपाग है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, रणकपुर मंदिर प्रसिद्ध पर्यटक स्थल किस किन जिनका संबंध है दोस्तों? जो ये रणकपुर मंदिर है दोस्तों ये पर्यटन स्थल है जिसका संबंध किससे है? तो संबंध हो जाएगा अपना जैन धर्म से, ठीक है, जैन धर्म से इनका संबंध होने वाला है। अगला क्वेश्चन देखिए, देलवाड़ा के जैन मंदिरों का निर्माण निम्न में से किसने करवाया था? तो देलवाड़ा के जो जैन मंदिर है दोस्तों, यहाँ पे मतलब कि देलवाड़ा के अंतर्गत पाँच जैन मंदिरों का समूह है, ठीक है, जिसका निर्माण करवाने वाले कौन है दोस्तों, किसने करवाया? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो दोस्तों यहाँ पे अपना राइट आंसर होने वाला बारहवें के अंतर्गत विमल शाह ने, ठीक है, विमल शाह ने दोस्तों देलवाड़ा के जैन मंदिर का निर्माण करवाया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किनकी किसकी प्रतिमा रणकपुर मतलब कि चौमुखा मंदिर में प्रतिष्ठित है? तो दोस्तों इनमें से मतलब कि कौन सी एक मूर्ति है या फिर प्रतिमा है जो कि रणकपुर के चौमुखा मंदिर में प्रतिष्ठित है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, रणकपुर के अंतर्गत किसकी है? आदिनाथ की, जिसको अपन ऋषभ देव के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, ऋषभ देव के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों, इसके अंतर्गत स्थापित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस मंदिर को खंभों का अजायब घर भी कहा जाता है दोस्तों? तो यहाँ पे खंभों का अजायब घर किसे कहा जाता है दोस्तों? तो खंभों के अजायब घर की बात करें तो दोस्तों जैन जो मंदिर है रणकपुर वाले पाली के अंतर्गत दोस्तों ये खंभों के अजायब घर के नाम से भी जाने जाते हैं। और यहाँ पे एक मंदिर है दोस्तों जिसका क्या नाम है, चौमुखा मंदिर, जो कि मतलब कि एक जैन मंदिर है जो कि मतलब कि आदिनाथ को समर्पित है। आदिनाथ का मतलब कि ऋषभ देव को समर्पित है। और यहाँ पे एक चौदह सौ चौवालीस खंभे है, ठीक है, चौदह सौ चौवालीस खंभे हैं। और इसकी, इसके अलावा दोस्तों मतलब कि यहाँ पे जो चौबीस मंडन है, मंडप है, ठीक है, चौबीस मंडप है, जो चौदह सौ चौवालीस खंभे है और चौरासी शिखर है, ठीक है, एटी फोर जो शिखर है, ठीक है। और इसका जो मतलब कि निर्माता कौन है दोस्तों, निर्माता हो जाएगा देपाक है। और निर्माण करवाने वाला कौन है, तो निर्माण करवाने वाला विमल शाह, ठीक है। और मतलब कि राणा कुंभा ने भी इनको प्रोत्साहित किया था दोस्तों इस मंदिर के निर्माण के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस शहर में दिलवाड़ा मंदिर स्थित है? तो दिलवाड़ा के जो जैन मंदिर है दोस्तों ये कहाँ पे हो जाएगी, तो ये माउंट आबू के अंतर्गत सिरोही में होने वाला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, विमल शाह द्वारा निर्मित प्रसिद्ध जैन मंदिर कहाँ स्थित है? तो विमल शाह द्वारा जो मतलब कि एक जैन मंदिर बनाया गया है दोस्तों ये कहाँ पे हो जाएगा, तो ये दोस्तों माउंट आबू देलवाड़ा के अंतर्गत स्थित होने वाला है, जो कि मतलब विमल शाह ने बनवाया था दोस्तों, ठीक है। विमल शाह ने दोस्तों इसका निर्माण करवाया, जो कि मतलब कि इसने इसके बारे में कर्नल जेम्स टोड ने कहा है कि मतलब कि भारत के अंदर के जितने भी मंदिर हैं मंदिर है उनमें से मतलब कि पहले नंबर के अंदर ताजमहल आता है, उसके बाद मतलब कि ताजमहल के बाद ये विमल शाह का जो मंदिर है दोस्तों ये मतलब कि सेकंड नंबर में आता है, ठीक है। तो कर्नल जेम्स टोड ने ये बात कही इसके बारे में। अगला क्वेश्चन है, विमला लूना वसंती मंदिर निम्न में से किस स्थान पे बनाए गए? तो विमला लूना वसंती मंदिर किस स्थान पे बनाए गए दोस्तों? तो विमला का मतलब है विमल शाही और लूना का मतलब है लूणकरण शाही, ठीक है, जो कि अपने ये कहाँ पे दोस्तों, ये देलवाड़ा के अंतर्गत जो कि पांच मंदिरों का समूह है, विमल वसाई और लूण वसाई। इसके अलावा दोस्तों और कौन कौन से हैं? तो यहाँ पे एक नेमिनाथ भी है दोस्तों, या नेमिनाथ के अलावा और कौन से, पार्श्वनाथ भी है दोस्तों, और महावीर स्वामी का मंदिर भी, ठीक है, जो कि मतलब कि पांच मंदिरों का समूह है कहाँ पे, देलवाड़ा के अंतर्गत, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, देलवाड़ा मंदिरों के समूह मंदिर है दोस्तों। तो देलवाड़ा के बारे में दोस्तों अपन ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं। यहाँ पे कितने कितने मंदिरों का समूह है? तो पांच मंदिरों का समूह है। पांच कौन कौन से दोस्तों? आ, तो पहला है दोस्तों अपना मतलब कि विमल शाह, जिसको ऋषभ देव के नाम से भी जानते हैं दोस्तों, और लोण वसाही है जिसको मतलब कि नेमिनाथ के नाम से भी जानते हैं, और तीसरा है दोस्तों पीतल लहर या फिर मतलब कि भीमा शाह, ठीक है, पीतल लहर या भीमा शाह जिसको अपन भीमा शाह के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। चौथा है पार्श्वनाथ, ठीक है, जो कि चौमुखा मंदिर है, और पांचवा है दोस्तों महावीर स्वामी का मंदिर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, दिलवाड़ा के जैन मंदिरों का निर्माण किस काल में हुआ? तो दिल दिलवाड़ा के जो जैन मंदिर इसका निर्माण कौन से काल में हुआ? तो दोस्तों यहाँ पे मतलब कि सिरोही के अंतर्गत एक ही मतलब कि ये था प्रसिद्ध, जिसका क्या नाम है, परमार काल, ठीक है, परमार वंश या फिर परमार के काल में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, माउंट आबू राजस्थान में दिलवाड़ा मंदिर प्रसिद्ध है। तो माउंट आबू के अंतर्गत जो मतलब कि राजस्थान में दिलवाड़ा मंदिर प्रसिद्ध है, तो ये किसके लिए प्रसिद्ध है? तो जैन मंदिरों की कला के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, दिलवाड़ा की किस मंदिर में धातु निर्मित आदिनाथ की मूर्ति है दोस्तों, जिसका वजन 108 मण है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों देलवाड़ा की जो मंदिर है दोस्तों, इसमें धातु निर्मित आदिनाथ की जो मूर्ति है ये जिसका वजन कितना 108 मण दोस्तों। एक मण के अंदर कितना वजन होता है? 40 किलो वजन होता है। तो यहाँ पे 108 मण है दोस्तों, तो एक मण के अंतर्गत 40 किलो होती है। यहाँ पे दोस्तों मतलब कि ये किसकी मूर्ति है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा 21 के अंतर्गत ये भीमा शाह के जो मूर्ति है दोस्तों, ये मतलब कि ये 108 मण की है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का खजुराहो कहा जाता है। तो राजस्थान का जो खजुराहो कहा जाता है वो किसे कहा जाता है? तो किराड़ू मंदिर है दोस्तों बाड़मेर के अंतर्गत, ठीक है, जिसका क्या नाम है दोस्तों यहाँ पे मतलब कि सोमेश्वर का मंदिर है, ठीक है, सोमेश्वर का मंदिर है जो कि मतलब कि किराड़ू के अंतर्गत दोस्तों, किराड़ू बाड़मेर में, जो कि मतलब कि किस नाम से जानता है? राजस्थान का खजुराहो के नाम से जाना जाता है, ठीक है, राजस्थान का खजुराहो। बाकी उदयपुर में दोस्तों एक अंबिका माता मंदिर है जिसको अपने मेवाड़ का दोस्तों खजुराहो कहा जाता है, और मतलब कि एक भंट देवरा बारह रामगढ़ के अंतर्गत है दोस्तों, जिसका अपन मिनी खजुराहो के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से राजस्थान के किस स्थान पर सोमेश्वर मंदिर स्थित है? तो यहाँ पे दोस्तों सोमेश्वर मंदिर के बारे में ऑलरेडी अपन चर्चा कर चुके हैं। ये कहाँ पे दोस्तों? किराड़ू के, किराड़ू बाड़मेर के अंतर्गत दो, दोस्तों जो कि राजस्थान का खजुराहो के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित को मैं सुमेलित कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे सुमेलित करना है, तो यहाँ पे मतलब कि कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो सुमेलित कौन सा नहीं है देखते हैं। विभीषण मंदिर की बात करें दोस्तों कैथून कोटा के अंतर्गत जो कि सुमेलित है। सुंदा माता की बात करें दोस्तों भीनमाल जालोर के अंतर्गत है, ये ऑप्शन भी अपना सही हो जाएगा। सिरे मंदिर दोस्तों ये भी अपना जालोर में होने वाला। तिरप त्रिपुरा सुंदरी मंदिर तिलवाड़ा बाड़मेर के अंतर्गत दोस्तों, तिलवाड़ा बाड़मेर के अंदर नहीं है दोस्तों, ठीक है। ये दोस्तों कहाँ पे हो जाएगी? त्रिपुरा सुंदरी मंदिर, ये दोस्तों वसुंधरा राज्य की आराध्य देवी भी मानी जाती है, जो कि ये कहाँ पे होने वाली है दोस्तों? ये बांसवाड़ा के अंतर्गत होने वाले है, ठीक है। बांसवाड़ा में इसका मंदिर है त्रिपुरा सुंदरी का, बांसवाड़ा। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा कूट सुमेलित नहीं है दोस्तों? यहाँ पे इनमें से कौन सा कूट है जो सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले की बात करें तो श्रीनाथ जी का मंदिर है दोस्तों नाथ द्वारा के अंतर्गत है। और द्वारिकाधीश की बात करें दोस्तों, द्वारिकाधीश का मंदिर कहाँ पे हो जाएगा? ये दोस्तों करौली के अंतर्गत है, जो कि अपने राजसमंद के अंतर्गत ही है। और इसके अलावा मथुरेश जी के मंदिर की बात करें दोस्तों, ये मतलब कि जोधपुर में नहीं है दोस्तों, ये कहाँ पे हो जाएगा? कोटा के अंतर्गत होने वाला, ठीक है। मथुरेश जी का मंदिर और कहाँ पे? कोटा के अंतर्गत है। गोविंद देव जी की बात करें दोस्तों, ये कहाँ पे हो जाएगा? ये अपने जयपुर के अंतर्गत हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, तो ये थी दोस्तों मतलब कि आज की छोटी सी वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। शाम को चार बजे एक और वीडियो आएगी जिसमें अपन लगभग पच्चीस क्वेश्चनों के बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। और उसके बाद मतलब कि कल इस टॉपिक को पूरा कर देंगे, सुबह के टाइम लगभग चालीस क्वेश्चनों को एक साथ डिस्कशन करके, ठीक है। उसके बाद अपना टॉपिक नया स्टार्ट हो जाएगा। तो thanks for watching, see you again.